नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके लिए एक और नई महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो गए हैं। सरकार ने सभी pension लाभार्थियों की बल्ले बल्ले कर दी है। जी हाँ दोस्तों, divyang pension yojana, वृद्धावस्था पेंशन योजना और विधवा तलाकशुदा पेंशन योजना के अंतर्गत सरकार ने इन सभी पेंशन में एकदम से भारी बढ़ोतरी की है। जैसे कि दोस्तों आपने वीडियो के नोटिफिकेशन में देख लिया ही है, पेंशन लाभार्थियों की बल्ले बल्ले कर दी है। दोस्तों पहले इन सभी जैसे कि दिव्यांग, बुजुर्ग और विधवा पेंशन योजना के अंतर्गत पहले इन्हें पाँच सौ रुपये प्रतिमाह दिए जा रहे थे, लेकिन अब दोस्तों यहाँ पर उसके बाद हज़ार रुपये की एकदम से बढ़ोतरी की गई है। अब जो आपको प्रतिमाह दिए जाने हैं वह पंद्रह सौ रुपये दिए जाने हैं। अब दोस्तों इस खबर में कितनी सच्चाई है और कितनी अफवाह है, यह सभी जानकारी आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और सभी की जानकारी आपको डिटेल वाइज में बताते हैं। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, प्रदेश में विधानसभा चुनाव 2022 संपन्न होने के बाद बीजेपी सरकार ने प्रदेश में एक बार फिर अपनी सरकार बना ली है। बीजेपी सरकार ने चुनाव से पहले अपने संकल्प पत्र में जो वादे किए थे, अब उन्हें पूरा करने के लिए समाज कल्याण विभाग भी तैयारी में जुट गया है। बीजेपी सरकार ने चुनाव से पहले अपने संकल्प पत्र में आम जनता से वादा किया था कि सरकार बनते ही सभी गरीब की पेंशन में बढ़ोतरी की जाएगी। समाज कल्याण विभाग योजना के अंतर्गत पेंशन के लाभार्थियों में जैसे कि दोस्तों वृद्धावस्था पेंशन योजना, निराश्रित महिलाएं पेंशन योजना। दोस्तों निराश्रित महिलाएं में विधवा पेंशन वाले भी आ जाते हैं और तलाकशुदा पेंशन वाली महिलाएं भी शामिल हो जाती हैं। और दोस्तों divyang pension yojana में शामिल इसमें कुष्ठ अवस्था पेंशन वाले आ जाते हैं और विकलांग पेंशन इस योजना के अंतर्गत आ जाते हैं, ये भी शामिल इसमें किए गए हैं।
जिनकी संख्या कुल मिलाकर लगभग एक करोड़ के आसपास होगी। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक अब सरकार सभी pension भोगियों को एक हज़ार रुपये की बजाय पंद्रह सौ रुपये, दोस्तों एक हज़ार रुपये की बजाय पंद्रह सौ रुपये pension देने वाली है। आंकड़ों के मुताबिक बताया जा रहा है कि इस योजना के अंतर्गत सरकार हर साल करीब अठारह हज़ार करोड़ रुपए pension लाभार्थियों के खाते में ट्रांसफ़र करती है, जिसका खर्चा लगभग साल का अठारह हज़ार रुपये करोड़ ही आता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चुनाव से कुछ महीने पहले ही प्रदेश सरकार ने लाभार्थियों की pension में पाँच सौ रुपये बढ़ाकर एक हज़ार रुपये की बढ़ोतरी की गई थी। सभी pension धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी यह है कि एक बार फिर चुनाव के बाद सरकार पेंशन योजना में पाँच सौ रुपये और बढ़ाए जाएंगे। बताया जा रहा है कि एक करोड़ लाभार्थियों में छप्पन हज़ार, दोस्तों छप्पन हज़ार तो वृद्धजन व्यक्ति है, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, ये वृद्धजन व्यक्ति हैं और ग्यारह लाख divyangjan pension भोगी हैं। साथ ही इकतीस लाख से ज़्यादा विधवा महिलाएं और तलाकशुदा महिलाएं भी शामिल की गई हैं। अब समाज कल्याण विभाग इस कैलकुलेशन में जुटा हुआ है कि pension भोगियों की pension में बढ़ोतरी करने के बाद सरकार को और कितनी धनराशि आवश्यकता पड़ने वाली है वितरण करने के लिए, क्योंकि समाज कल्याण सारा बायोडेटा तैयार करके राज्य सरकार को देने वाला है। एक बार फिर आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रदेश सरकार सभी pension भोगियों की pension में चुनाव के बाद पाँच सौ रुपये की और बढ़ोतरी की गई है, यानी कि अब आपको प्रतिमाह पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे और जो तिमाही pension लाभार्थियों को दी जाएगी वह दोस्तों पैंतालीस सौ रुपये सभी pension भोगियों के खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफ़र किए जाएंगे। दोस्तों जो हमने अभी आपको ये सभी जानकारी बताई है, यह मीडिया रिपोर्ट्स के सूत्रों के अनुसार मिली जानकारी हमने यहाँ पर आपको बताई गई है। आशा करते हैं आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।